तो आपका हमारे चैनल Dhakad Online Study में। दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम SSC gd exam 2023 के सिलेबस के बारे में जो है डिटेल वाइज देखेंगे कि कौन से टॉपिक से कौन से क्वेश्चन बनेंगे और कौन से सब्जेक्ट से जो है कितने क्वेश्चन और क्या-क्या क्वेश्चन जो है पूछे जा सकते हैं। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं हिंदी सब्जेक्ट के बारे में। हिंदी के जो है कौन-कौन से टॉपिक एग्जाम में पूछे जाएंगे, तो आप देख सकते हैं शब्दों के समानार्थक हिंदी शब्द, संधि, संधि विच्छेद, उपसर्ग, उसके बाद प्रत्यय, पर्यायवाची शब्द, मुहावरे, लोकोक्तियाँ, सामासिक पदों की रचना और समास विग्रह, विलोम शब्द, शब्द युग्म, उसके बाद क्रमवाच्य और भाववाच्य का प्रयोग, सकर्मक क्रिया, अकर्मक क्रिया और पूर्वकालिक क्रियाएं। उसके साथ ही शुद्ध अशुद्ध शब्दों का शुद्धिकरण और शब्दगत अशुद्धि का कारण। उसके बाद सरल, संयुक्त और मिश्र अंग्रेजी वाक्यों का हिंदी में रूपांतरण और हिंदी वाक्यों का अंग्रेजी में रूपांतरण। उसके बाद कार्यालय पत्रों से संबंधित ज्ञान, संज्ञा शब्दों से विशेषण बनाना, अनेकार्थी शब्द, वाक्य शुद्धि, अशुद्ध वाक्यों का शुद्धिकरण और वाक्यगत अशुद्धि का कारण, वाक्यांश के लिए एक सार्थक शब्द, कृतवाच्य वाच्य, उसके बाद अंग्रेजी के पारिभाषिक शब्दावली या तकनीकी शब्दावली, उसके बाद SSC GD syllabus Hindi में आप देख सकते हैं। और उसके बाद इंग्लिश की अगर हम बात करें तो इंग्लिश के अंदर जो है फिल इन द ब्लैंक्स और error spotting, phrases, replacement, spellings, one word substitution, reading comprehension और spot the error, fill in the blanks, synonyms, homonyms और एंटोनिम्स, इडियम्स एंड फ्रेजेस और वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन। उसके बाद improvement of sentence, active passive voice, conversation into direct indirect speech या जिसे हम नरेशन भी बोलते हैं। उसके बाद shuffling of sentence parts, shuffling of sentence in a passage और क्लोज पैसेज ईटीसी। ये जो है इंग्लिश का सिलेबस होने वाला है। उसके बाद मैथ्स के अंदर अगर हम देखें तो छूट से संबंधित क्वेश्चन, क्षेत्रमिति के क्वेश्चन, ब्याज, लाभ हानि के प्रश्न, समय, दूरी, नाव और धारा के प्रश्न, समय और कार्य, संख्या प्रणाली, औसत, संख्याओं से संबंधित समस्याएं, पूर्व संख्याओं की गणना, उसके बाद दशमलव और भिन्न संख्याओं के बीच संबंध, प्रतिशत, अनुपात और समानुपात के जो है प्रश्न पूछे जाएंगे। उसके बाद रीजनिंग सब्जेक्ट की अगर बात करें तो इसमें युग्म गठन, अक्षर श्रृंखला, वर्णमाला श्रृंखला, शब्द गठन, शब्दकोश, अक्षरों का तार्किक क्रम, संख्या श्रृंखला, लुप्त संख्याएं, सादृश्यता परीक्षण, वर्गीकरण, गणितीय समीकरण और रक्त संबंध यानी ब्लड रिलेशन से संबंधित क्वेश्चन पूछे जाएंगे। उसके बाद नॉन वर्बल रीजनिंग के अंदर अगर देखें तो दर्पण और क्षैतिज प्रतिबिंब, कागज मोड़ना और काटना, छिपी हुई आकृति का पता लगाना, आकृतियों को पूरा करना, एक जैसी आकृतियों का समूह छांटना, आकृतियों की श्रृंखला, आकृतियों की सादृश्यता, आकृतियों का वर्गीकरण, बिंदु स्थापना, आकृतियों को जोड़ना, ये जो है ये टॉपिक आपके रीजनिंग के रहने वाले हैं। उसके बाद रीजनिंग और गणित के जो है मिक्स टॉपिक है, उसके अंदर एनालिटिकल एप्टीट्यूड है और प्रिंसिपली जो है नॉन वर्बल टाइप के क्वेश्चन होंगे और कंपोनेंट्स में इंक्लूड क्वेश्चन एंड एनालॉजी और सिमिलरिटी से संबंधित क्वेश्चन होंगे। उसके बाद विजुअल मेमोरी या डिक्रिमिनेशन के क्वेश्चन होंगे और कंसेप्ट ऑफ अर्थमेटिकल रीजनिंग के और फिगर क्लासिफिकेशन के क्वेश्चन भी दिए जाएंगे। उसके बाद अर्थमेटिक नंबर सीरीज और non verbal series coding decoding से संबंधित क्वेश्चन भी जो है पूछे जाएंगे। उसके बाद जनरल नॉलेज और जनरल अवेयरनेस की बात करें तो उसमें भारत और उसके पड़ोसी देशों से संबंधित क्वेश्चन, खेल इतिहास, संस्कृति, भूगोल, आर्थिक दृश्य, सामान्य राजनीति, भारतीय संविधान और वैज्ञानिक अनुसंधान, सामान्य विज्ञान, करंट अफेयर के प्रश्न, अर्थशास्त्र की सामान्य जानकारी और हाल ही में घटी घटनाओं की जो है जानकारी यानी कि करंट जीके से संबंधित क्वेश्चन आपके जो है जनरल अवेयरनेस और जनरल नॉलेज के अंदर पूछे जाएंगे। तो ये जो है चार सेशन में ये क्वेश्चन आपको पूछे जाएंगे। एक सेशन आपके हिंदी इंग्लिश का रहने वाला है, दूसरा आपके जनरल अवेयरनेस और जनरल नॉलेज का, और एक आपके मैथ्स का और एक रीजनिंग का, यानी चार सेशन होंगे। हर एक सेशन से आपको 20-20 क्वेश्चन पूछे जाएंगे जो 40 मार्क्स के होंगे, यानी कि टोटल 80 क्वेश्चन आएंगे आपके एग्जाम में और 160 नंबर का जो है पेपर रहने वाला है। अगर आप गलत करते हैं तो एक बटाओ दो जो है आपके नेगेटिव मार्किंग के अंक काटे जाएंगे। तो इस प्रकार से जो है SSC GD 2023 के एग्ज़ाम का जो है ये एग्ज़ाम पैटर्न है और सिलेबस जो है आपको पॉइंट वाइज, आपको टॉपिक वाइज जो है हमने इस वीडियो में बताया है। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को जरूर SUBSCRIBE कर देना और SSC GD से संबंधित जो भी न्यू लेटेस्ट अपडेट है वो आपको इस चैनल पर सबसे पहले दी जाएगी, तो चैनल को SUBSCRIBE करना बिल्कुल नहीं भूले। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।